दोस्तों यहाँ हमारे पास चार कॉलम्स दिए गए हैं, आप देख रहे हैं A B C and D, ठीक है। और इन चारों कॉलम्स में डेटा दिए गए हैं। अब मुझे इन सारे डेटा की कस्टमाइजेशन करनी है। कस्टमाइजेशन that means मुझे डी कॉलम के डेटा को यहाँ पे शिफ्ट करना है, सी कॉलम के डेटा को यहाँ पे शिफ्ट करना है, ठीक है। इस वाले रो के डेटा की डुप्लीकेट कॉपी बनानी है और मुझे यहाँ पे इंसर्ट करके ऐड करना है, और मुझे इस रो के डेटा को इस रो के डेटा से रिप्लेस करना है, मुझे इस सेल के डेटा को यहाँ पे शिफ्ट करना है। तो ये सारा कुछ आप लोग कैसे करते हैं, इंसर्ट, कट, कॉपी, पेस्ट के द्वारा, राइट। तो दोस्तों ये टेक्निक्स मेथड काफ़ी पुराने हो चुके हैं, हम advance excel सीख रहे हैं तो इसे हम advance excel टेक्निक्स के द्वारा ही परफॉर्म करने वाले हैं। तो आइए वीडियो को आरंभ करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभिजीत, आपका सच्चा साथी, सच्चा हमसफ़र, और आप देख रहे हैं Abhijeetji Technical 4M। तो चलिए दोस्तों, हम अपने सबसे पहले टेक्निक्स की ओर मूव करते हैं। दोस्तों अभी आप देख रहे हैं हमारा इस सेल में डेटा दिया गया है। अब मुझे इस सेल के डेटा को यहाँ पे शिफ्ट करना है, ठीक है। इस सेल के डेटा को यहाँ पे शिफ्ट करना है। तो आप लोग क्या करते हो, इसको कंट्रोल एक्स से पहले इधर ले आते हो, कट करते हो, राइट। फिर इसको कंट्रोल एक्स से कट करते हो और फिर आप क्या करते हो, इधर ले आते हो। फिर इसको क्या करते हो, आप क्या करते हो, इसको कंट्रोल एक्स करते हो, यहाँ पेस्ट करते हो, इसको कंट्रोल एक्स करते हो और यहाँ पे पेस्ट करते हो। इस टाइप से करते हो, काफ़ी टाइम वेस्ट होता है और काफ़ी ओल्ड टेक्निक्स हो चुकी है दोस्तों ये सब। तो आपको करना क्या है, ध्यान से देखिए, आपको इस सेल पे अपना कर्सर रखना है। उसके बाद अब आपको क्या करना है, ध्यान से सुनिएगा, आपको shift key को कंटिन्यूअसली प्रेस किए रखना है अपने कीबोर्ड से, और माउस से जब देखिए 4 टाइप का सिंबल बनने लगे इस टाइप से, तो आपको माउस से होल्ड करना है और इसको नीचे ड्रैग करके लाना है। अब देखो अभी आप देख रहे हैं डार्क लाइन यहाँ बनने लगी है, ठीक है। तो आपको shift key को नहीं छोड़ना, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा, आपको सिर्फ माउस को छोड़ना है। तो आप देखेंगे आपका डेटा यहाँ शिफ्ट हो चुका है, ठीक है। अब मान लीजिए आपको इस पूरे रो के डेटा को यहाँ पे शिफ्ट करना है, तो आप क्या करेंगे, इस पूरे रो को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद shift key को कंटिन्यूअसली कीबोर्ड से प्रेस किए रखना है और जब माउस से इस टाइप का सिंबल बनने लगे तो ड्रैग करना है, और जब डार्क लाइन जहाँ पे बन रही है वहाँ आपको छोड़ देना। अगर आपकी रिक्वायरमेंट यहाँ पे है तो आप यहाँ पे छोड़ेंगे, मेरी रिक्वायरमेंट यहाँ पे है तो मैं क्या करूँगा, माउस को यहाँ पे छोड़ दूंगा। तो देखूंगा डेटा हमारा शिफ्ट हो चुका है। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट टेक्निक्स की ओर मूव करते हैं। अब दोस्तों मान लीजिए मुझे इस और इस रो के डेटा की डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट करनी है और मुझे यहाँ पे इंसर्ट करके ऐड करना है। तो आप लोग क्या करते हो, सबसे पहले आप क्या करते हो, दो रो इंसर्ट करते हो, राइट। उसके बाद आप क्या करते हो, इसको कॉपी करते हो, उसके बाद यहाँ कंट्रोल we paste करते हो, राइट। इसी तरह आप लोग करते हो, इसमें भी आपका टाइम वेस्ट होता है, ठीक है। तो इसके लिए भी हम एडवांस टेक्निक्स का यूज़ करेंगे, आइए जान लेते हैं। आपको करना क्या है, इस रो के डेटा को सिलेक्ट करना है, अपने कीबोर्ड से कंट्रोल shift key को कंटिन्यूअसली प्रेस किए रखना है, ठीक है। उसके बाद जब माउस से आप देखेंगे एरो और प्लस का सिंबल बनने लगे तो आपको इसको ड्रैग करना है। अब आपको जहां भी ऐड करना चाहते हैं डुप्लीकेट कॉपी, आप जैसे मान लीजिए आप 7th रो के नीचे ऐड करना चाहते हैं तो 7th रो पे आप देख रहे हैं डार्क लाइन बन रही है, तो आपको यहाँ पे अपना माउस छोड़ देना है। अगर मान लीजिए आपको 10th रो के नीचे ऐड करना है तो 10th रो पे जब डार्क लाइन बनेगी तो आपको छोड़ेंगे तो देखेंगे 10th रो के नीचे ऐड हो जाएगी। देखिए हम छोड़ रहे हैं माउस को, अपने कंट्रोल shift key को नहीं छोड़ना है। तो ये देखिए मैं छोड़ता हूँ, ये देखिए जैसे मैंने माउस को छोड़ा तो जस्ट आप देख रहे हैं 10th रो के नीचे मेरी डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट भी हो गई और ऐड भी हो गई। आप देख रहे हैं यहाँ भी देखिए हमारी ये वाली डेटा थी और यही वाली सेम डेटा देखिए मेरा यहाँ भी ऐड हो गया। ना हमें कोई रो इंसर्ट करनी पड़ी, ना हमें कोई कॉपी करना पड़ा, ना हमें कोई पेस्ट करना पड़ा। तो है ना दोस्तों एडवांस टेक्निक्स। तो चलिए दोस्तों अपने नेक्स्ट टेक्निक्स की ओर मूव करते हैं। अब दोस्तों ये सेम मेथड एंड टेक्निक्स आप अपने कॉलम के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। आइए जानते हैं कैसे। मान लीजिए आपको ये वाले कॉलम को यहाँ पे शिफ्ट करना है तो आपको shift key को कंटिन्यूअसली अपने कीबोर्ड से प्रेस किए रखना है। उसके बाद देखिए ये 4 टाइप एरो का सिंबल बनने लगे, आपको माउस से होल्ड करना है और डार्क लाइन जब ऐसे बनने लगे, आप देख रहे हैं यहाँ पे बन रही है डार्क लाइन, बस अपने माउस को छोड़ देना। तो ये देखिए यहाँ पे शिफ्ट हो गया, ठीक है। अब मान लीजिए आपको इस कॉलम की डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट करनी है और ऐड करनी है यहाँ पे, तो इस कॉलम को सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल shift key को अपने कीबोर्ड से कंटिन्यूअसली प्रेस किए रखना है और इस टाइप का जब सिंबल बनने लगे माउस से होल्ड करना है और यहाँ देखिए एरो आपका यहाँ पे आ रहा है डार्क, बस अपने माउस को छोड़ देना है। तो आप देखेंगे यहाँ हमारी डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट हो गई और ऐड भी हो गई। आप देख रहे हैं मेरा यहाँ भी डेटा है और यहाँ भी है, है ना। तो चलिए दोस्तों अपने नेक्स्ट टेक्निक्स की ओर मूव करते हैं। अब मान लीजिए आपको इस रो के डेटा को इस रो के डेटा से रिप्लेस करना है, तो आप लोग क्या करते हो, इस डेटा को सेलेक्ट करते हो, कंट्रोल एक्स करते हो और यहाँ आके कंट्रोल we करते हो, राइट। उसके बाद आप लोग इसको सेलेक्ट करते हो और कंट्रोल एक्स करते हो और फिर यहाँ आके कंट्रोल we करते हो, इस तरह करते हो। तो चलिए इसका भी एडवांस टेक्निक्स जान लेते हैं। आपको क्या करना है, इसको पूरे को सेलेक्ट करना है, ठीक है। जब आपका देखिए इस टाइप से सिंबल बनने लगे 4 टाइप एरो को, बस आपको इसको होल्ड करना है और आप जहाँ भी डेटा रिप्लेस करना चाहते हैं, मान लीजिए आपको 7th वाले रो के डेटा से रिप्लेस करना था तो बस आप यहाँ ला के अपने माउस को छोड़ देंगे और ये ओके कर देंगे। तो अब आप देखिए हमारा ये रिप्लेस हो चुका है। इसको पूरे को सेलेक्ट करना है, जब इस टाइप का एरो बनने लगे तो माउस से होल्ड करना है अपना और इसको उठा के जस्ट ऊपर छोड़ देना है। तो आप देखेंगे डेटा शिफ्ट हो चुका है, ठीक है। अब मान लीजिए दोस्तों आपको यहाँ से यहाँ तक डेटा डिलीट करना है तो आपने इसको सेलेक्ट किया और डिलीट कर दिया, ठीक है। अब इसको ऊपर शिफ्ट करना है तो बस आपको इसको सेलेक्ट करना है और जब इस टाइप का सिंबल बनने लगे तो माउस से होल्ड करना है और इसको जस्ट ऊपर शिफ्ट कर देना। तो आप देखेंगे आपका डेटा शिफ्ट हो गया, आपको कंट्रोल एक्स और कंट्रोल we करने की जरूरत नहीं है, राइट। चलिए दोस्तों अपने नेक्स्ट टेक्निक्स की ओर मूव करते हैं। दोस्तों अगर आपको इस स्क्रॉल बार को अप एंड डाउन करना है तो आप क्या करते हैं, अपने माउस से स्क्रॉल व्हील को अप एंड डाउन करते हैं, राइट। तो आप देखते हैं आपका स्क्रॉल बार भी अप एंड डाउन हो रहा है, राइट। लेकिन आपको अगर हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार को लेफ्ट एंड राइट करना है तो आप कैसे करेंगे, आप लोग क्या करते हैं, माउस से इसको पकड़ के लेफ्ट एंड राइट करते हैं, राइट। इसको करने का क्या तरीका, ध्यान से देखिएगा। कंट्रोल और shift key को अपने कीबोर्ड से प्रेस करना है, उसके बाद अपने माउस से स्क्रॉल व्हील को अप एंड डाउन करना है। तो आप देखेंगे आपका horizontal scroll bar left and right हो रहा है, है ना दोस्तों, कमाल के ट्रिक्स।
चलिए दोस्तों अपने नेक्स्ट एडवांस टेक्निक्स की ओर मूव करते हैं। मैं कुछ डेटा यहाँ डिलीट कर देता हूँ। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ से यहाँ तक का डेटा को डिलीट कर दिया, ठीक है। अब मान लीजिए दोस्तों आपको यहाँ से यहाँ तक के डेटा की डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट करनी है, तो आप लोग क्या करते हैं, कंट्रोल सी करते हैं और कंट्रोल we इसी टाइप से करते हैं, ठीक है, कंट्रोल we इस टाइप से करते हैं। चलिए इसका भी एडवांस टेक्निक्स जान लेते हैं। आपको करना क्या है, इस पूरे डेटा को सेलेक्ट करना है, ctrl key को कंटिन्यूअसली अपने कीबोर्ड से प्रेस किए रखना है, और जब इस टाइप का सिंबल बनने लगे एरो और प्लस का, बस इसको माउस से ड्रैग करिए और जहां भी आप डेटा का डुप्लीकेट कॉपी ले जाना चाहते हैं वहां छोड़ दीजिए। ये देखिए यहाँ आ गई, फिर यहाँ मैंने किया यहाँ छोड़ दिया, फिर देखिए मैंने इसको किया और यहाँ छोड़ दिया तो यहाँ आ गई, यहाँ छोड़ दिया तो यहाँ आ गई, यहाँ छोड़ दिया तो यहाँ आ गई। तो इस तरह आप इसका यूज कर सकते हैं डुप्लीकेट कॉपी को क्रिएट करने के लिए। तो आशा है दोस्तों आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।